ठंड के मौसम में पकौड़े तो हर किसी को ही बहुत पसंद आते हैं। तो ठंड का मौसम है तो आज मैं आपके लिए ब्रेड पकौड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। रेसिपी ट्राई करें और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो कढ़ाई ली है, उसमें लिया है मैंने सरसों का तेल और तेज दो तेज़पत्ता डाला है, तीन प्याज है। इसे इस तरह से पतले पतले स्लाइस करके मैंने यहाँ पे मिलाए हैं। प्याज को थोड़ा भुनने देते हैं। तो चलिए साथ ही देख लेते हैं मसाले। एक चम्मच जीरा है, एक चम्मच धनिया, दस से बारह काली मिर्च है और दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ हैं। दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का मैंने लिया है। तीन से चार लौंग है। इन सभी मसालों को हम पीस लेते हैं। साथ ही प्याज हल्की हल्की भूनने लगी थी तो इसमें मिलाया है मैंने तीखेपन के लिए छः से सात हरी मिर्च। और यहीं पे जो मैंने आपको प्लेट में मसाले दिखाए थे उसे मैंने पीस लिया था तो यहाँ पे मैंने मिला दिया है। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो साथ ही मिलाएँगे यहाँ पे आधी चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर। डेढ़ चम्मच के करीब मैंने नमक मिलाया है। आपके आलू जितने हो उस हिसाब से नमक मिलाएँ। तो डेढ़ चम्मच के करीब मैंने नमक मिलाया है और एक छोटी चम्मच के करीब मैंने मिर्ची का पाउडर लिया है। इन सभी मसालों को हम बहुत अच्छे से भूनेंगे। तो ब्रेड पकौड़े को हम हरे धनिया की चटनी के साथ सब सर्व करेंगे। तो ठंड का मौसम है, धनिया आंवला सीजन में बहुत अच्छे मिल रहे हैं। तो आज हम आंवले की चटनी बनाएँगे। तो इसे बनाने के लिए हरा धनिया लिया है, एक आंवला, आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं, छः से सात हरी मिर्च हैं। इन सभी को मिक्सी में डाल के हम पीस लेंगे। थोड़ा सा साबुत जीरा डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा सफ़ेद नमक और हमारी चटनी बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगी। तो देखिए मसाला भी बहुत अच्छे से भुन गया है। तो इसमें जो आलू उबाल के मैंने रखे हुए थे उसे यहाँ पे मैंने मिक्स किया है। आप चाहें तो आलू को पहले ही छोटे टुकड़ों में तोड़ सक तोड़ सकते हैं। मैंने इसी तरह से इसमें मसालों के साथ तोड़ते हुए ही इसे भून लिया है। आप कभी भी मसालों के साथ आलू को भी ज़रूर थोड़ा फ्राई करें, उससे जो होता है आलू में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। जब आलू भून जाती है तो हलवाई लोग इसी तरह से भूनते हैं और वो आलू खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मसालों के साथ आलू को भी तीन चार मिनट तक आप ज़रूर भूनें। भुने हुए आलू का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए इसी तरह से मैंने चलाते हुए इसे तीन से चार मिनट तक भून लिया था। ये अच्छी तरह से तैयार है। तो इसमें मैंने अंत में मिलाया है हरा धनिया और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि ये आलू जल्दी से ठंडे हो जाएँ। उसके बाद हम इसे ब्रेड पे लगाएँगे। तो देखिए इसे ठंडा होने देते हैं। तो चलिए इसे ब्रेड पे लगा लेते हैं। इसी तरह से हम आलू को इस पे फैला लेंगे और दूसरे ब्रेड से इसे बंद कर देंगे। आप चाहें तो इसे इस तरह से भी फ्राई कर सकते हैं। मैंने इस तरह से तिकोने शेप में काट लिया है। देखिए इसी तरह से मैंने तिकोने काट लिए हैं। आप चाहें तो इसी तरह से ही इसे फ्राई कर सकते हैं। सभी ब्रेड को हम इसी तरह से आलू से लगा लेंगे, उसके बाद इसे फ्राई करेंगे। तो इसके लिए बना लेते हैं बेसन का घोल। तो मैंने एक कटोरी के करीब बेसन लिया है। आप चाहें तो चावल का आटा भी तीन चार चम्मच के करीब मिला सकते हैं, उससे ये और ज़्यादा करारी हो जाएगी। साथ ही लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है, चार चम्मच के करीब मैंने इसमें मिलाए हैं। साथ ही लिया है स्वाद के हिसाब से नमक, थोड़ी सी हल्दी और बिल्कुल थोड़ा सा ही अजवाइन लिया है इसे।
फ्राई की हुई चीज़ें जो होती हैं, डाइजेशन में सही रहती है। तो इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका पहले इसे फेंट लिया है। एक ही बार में ज़्यादा पानी डाल देने से इसमें गांठें पड़ जाएँगी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम मिला लेते हैं। इसका घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहेगा, थोड़ी पतली ही रहेगी। बेसन का घोल ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो ये तेल ज़्यादा सोख लेते हैं, इसीलिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा घोल ना बनाएँ। पकौड़े के लिए जितना बनाते हैं उससे इसका घोल थोड़ा पतला रहेगा। तो सारे ही ब्रेड मेरे तैयार हैं, घोल भी तैयार है। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। इसे इस तरह से डिप करेंगे, एक्स्ट्रा बेसन जो है उसे निकाल लेंगे। उसके बाद इसे हम तेल में डाल के फ्राई कर लेते हैं। दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। अब बिल्कुल हमारा गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ा बनके तैयार है। ठंड के मौसम में इस तरह की चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। तो देखिए एक साइड से सिक गई थी तो मैंने इसे पलट दिया है और दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से अच्छा कलर आने तक आ, हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये फ्राई हो गई है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और मैं आपको सर्व करके भी दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल मार्केट की तरह ही बनी है। तो हमारे ब्रेड पकौड़े बिल्कुल बन के तैयार हैं। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं हरे धनिए की चटनी के साथ। आप चाहें तो केचप के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। मैं मिलूंगी आपसे और एक अच्छी सी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग रखें अपना ख्याल और मुझे दे इजाज़त। Bye bye.